सोरेन की गिरफतारी के बाद और चमपई सोरेन के विदान सभा में विश्वासमत हासिल करने के एक दिन पहले जारखंड के आदिवासियों ने आदिवासी एक्ता रेली की और बड़ी संख्या में जारखंड के अलग-अलग इलाकों से आदिवासी समाज के लोग हेमन सोरेन क गिरफतारी का विरोध प्रदर्शन करने के लिए यहां पर एक अठा हुए ऐसे समय में जब राहूल गांधी की निया यात्रा राची पहुँचने वाली है 24 घंटे के भीतर आदिवासियों का यह एकता सम्मिलन आदिवासियों की जर जंगल जमीन का जो मुद्दा है उसको और हेमन सोरिन की गिरफतारी का विरोध करने को लेकर मारतिय जन्ता पार्टी के खिलाफ केंद सरकार के खिलाफ यह जो है रेली की गई इसमें बड़ी संख्या में लोग आए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आदिवासी समाज के लोग जब विरोध प्रदर्शन के लिए आए तो उनको मुद्दे का कितना पता है और इसके अलावा विरोध प्रदर्शन की वजह क्या है और इस पूरे राजनितिक घटना करम पर आदिवासी समाज के लोग बिल्कुल आहम लोग सोचते क्या है तो चलिए आज माहौल क्या हमें इसी पर चर्चा होगी इस आदिवासी एकता रेली की तैयारी हेमन सोरें के गिरफतारी के पहले से हो रही थी आदिवासीों के अपने एक मुद्दे है उनकी अपनी एकता के लिए सरना और इसाई कई बार आप समझते नहीं तो जहारखंड के जो मूल आदिवासी है सरना बाद में उसमें से जाप एक अच्छी खासी संख्या कनवर्ट हो गई जो की इसाई है आदिवासीों की तो सरना और इसाई एकता के लिए और कुछ नियम कानून पीच में ऐसे आए हैं जिससे आदिवासी अपने जल जंगल और जमीन के अदिकार पर हमला मानते हैं और इसी बीच में हैमन सोरेन के गिरफतारी भी हो गई और दूसरी बात मैं तमाम जगहों पर जाता हूँ अगर आदिवासीों की कोई रैली होती है एकता रैली या कोई भी रैली राजनेतिक रैली अभी तो उसमें महिलाएं बहुत बर चड़के हिस्सा लेती हैं महिलाओं की संख्या पुरुषों से रैली यों में ज्यादा होती है अभी रैली चल रही है उदर शोर ज्यादा था इधर कुछ महिलाएं बिलकुल एक तरफ खड़ी थी तो मैंने सोचा यहीं से थोड़ा शिरुवात किया जाए एक बात बताओ कि हेमन सोरेन तो गलती क्य दिल्ड़ी किया है कि मुट से फौसर है कि घलती क्या है अदिवासी कभी नहीं मानें गलती कि इसके बावजव पश्य जा लाहा है ञाहा लेकिन क्या कर रहा है हम लोग के लिए लेकिन देटालों सरकार नहीं थे पांसाल सरकार थी ना तो वहीं समय कर करके गया हम लोग के लिए आलएं हम नौकरी कर दिया यह अपने नाम से खथान करा लिया जमीन का घोटा ला क्विधायक नहीं है इड़ी क्यों नहीं जाता है उलों के पास जाए फिर कि कोन कहां से इंकम कर रहा है कोई क्या कर रहा सब तुम्ट सबका प्रोपटी फूंडे सबका जितना प्रोपटी एक परके प्रोपरटी है प्रोपटी। प्रोपटी नहीं जमीन जंगल सारओ खतियानीं भूयारी जमीन तो उसने उसको उसको लग रहा है कि सरकार का प्रोपटी को वह अपना प्रोपटी बना लिए जब कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो आप बीजेपी को बुल लेते भी जे पी आदिवासी को राष्पती नहीं बनाया राश्पती बनाया तो सासन क्यों लिए अमलोग का इस्थी लागु कहने कर द रहा है लेकिन उनको करने में दिया शाहते हैं हम लोग जानकारी सिर्ट है लोग नहीं जानकारी लोग पढ़े लिखे हैं क्यों पर नहीं देखते हैं आयम एंबी यास अरे तो बोदीव जीता बोलते हैं कि हम आदिवासियों के लिए बहुत काम कर रहा है तो प्रमामेंट है यहां elesscendo में सारह कुछ है तो क्ट्रैक्ट में क्यों क्यों यहां से ज़ारखन का बच्चे बाहर जा रहा है आखिर क्यों मोदी सब को बल रहा है वह धर्म भी रोधी नहीं बोल रहा है हम लेगे राम मंदिर बनाया हमारे सरकार के लिए जाकन सरना के लिए क्या किया हम लोग का बहुत दिन से लड़ाई चल रहा है तो हम लोग क्यूं नहीं मिल रहा है आ़ी तक खहते हैं कि आदिवाटी के नाम पर राजनीत करते हैं हेमन सोरेन और सीबु सोरेन अप उनके उपर आ रहा हो बिजय पी लगाती है पाइसा अप लिए नहीं हो रहा है देश में 14 करोड के आसपास आदिवासी है औराओं गुन्डा इक्का संथाल तमाम उसमें उच्छातिया है और जारकंग में आदिवासों की संख्या बहुत अच्छी खासी है और आपको मालूम है कि अपनी पारंपरिक जो उनका जीवन है उसके साथ वो रेलियों में भी आत पारिश करता हूँ जारकंग के आदिवासी समाज में आदिवासी एकता को लेकर यह रैली का आयोजइन किया गया मैंने पहले आधिवासी घरफदारी से आगजिट हूए है या उसका कोई फरक नहीं पढ़ रहा आधिवासियों में जो जहां है जो बीजेपी में बीजेप बहुत ही पसंदीदा लीड़ रह चुके है जो की धारखंड का उद्य इन्हीं के घर से शुरुवात हुआ है और आज हम जारखंडी है क्योंकि जाने जाते हैं और अगर यह नहीं उठाते तरह साइद हमारा जार्खंड किस्कोने में होता है हक लेने के लिए बहुत दूसरे पार्टिया के लोग अपनी हक यता रहे हैं कि हमने जहारखंड को जन्र के लिया है लेकिन इसकी सुरुवात मैं कहता हूँ 1975 से मैं तीसरी कलास से मैं देखा हूँ उस समय भी मैंने जहारखंड में जहारखंड के जुलूस में सामिल हुआ था और इसी गरम जोशी के साथ मैं उस समय भाग लिया था और आज मुझे खुशी हो रही जहारखंड मुझे मुल गया लेकिन वो अधिकार नहीं मिल बाता और बाटो और भूट डालो और सासंगरों की नीती जो चल रही थी इसी के खिलाप आज हम आभी वासी एकता महारेली क्या है और मुझे उमीद है बहुत सफाता पुर्वकाज की जो है यह जो है हमारे जाता है यह भरस्टाचार मैं यह कहना चाहता हूं कि हिंदुस्तान के हर नेता भरस्टारी चाहिए वह किसी को सदेंटर के ताहां उसको फसाय जाता है और किसी के ताहत खुला फूट दी था उसको जैने कढ़ने में उसे है और यह निम्ट को जहां रही हुआ यह सकता है केस कुछ लटए भाही यह गलती हूई है अगर हुई है तो सद्यंद्र ध्यख़ए इसमें सामील है यह मैं कहना चाहता ऋहूंता जनता का चुना हुआ सरकार था चिले वह लीडर है बहुत ही ले तो यह हम तो लगे शीबू जोरेन पर आरोप लगे विपक्ची पार्टिया कहते हैं आदिवासियों के राजनीत करते हैं और बदले में यह बंस्ताचार करते हैं बिल्कुल बिल्कुल आप कहे रहे हैं जो कुछ करता है उसी को आरफ लगता है जो कुछ करेगा वहीं गल्ति खरेगा है जो कुछ करेगा इसका बीज़ेपी ए यहां बॉक्पूर्ड बहुमत की सरकार इथना उसके एंप कैसे जितते हैं किसकी बीजीपी की तो बीजीपी कि सब लिए तो आके सब को फूट डाल पूरा देश में जो जो स्थीति पैदा हुआ है देश के अंदर में जो छुपा हुआ क्या आप से दुनिया में डंका बजड़ा है इतना उसको सरम नहीं है दूम चाहिए तक मुझे प्रधान मंतरी को सरम लगता है hadon इंगे कुछ नहीं वाजा रहा है काली ओ आपस में लड़ाओ फूट करो वर राज करो यह चल रहा है हम लोग कुछ आई जानते हैं इधर कादिवासी लोग कुछ नहीं जानते हैं लेकिन अभी थोड़ा-थोड़ा जान रहे हैं इतना बड़ा बच्चा को भी आप दो दो दिन तीन दिन ठीपी दिखा ये का ना कौन जूट बोल रहा है कौन सच बोल रहा है पता लग जाएगा समझे इतना मने आदम अभी समझ रहा है अब दुनिया में डंग का बज रहा है कुछ नहीं है जी रो दो हजार चोबिस में चुना हो रहा है ना हां आ रहा है तो फिर क्या क्या होगा क्या होगा उसको हराएंगे वक्त बताएगा और हराएंगे उसको दो हजार चोबिस में नरेंद मोदी मानसिक रूप से हार गया है और विपक्ष के जितने भी मुखमंत्री है ये इनके इन प्रकरेन उसे एंडिये में शामिल करने के लिए ED, CBI, IT और Crime Bureau को अभी आपने बिहार में देखा किस प्रकार से असमयधानिक सत्ता परिवतन किया गया और अभी 48 घंटे पहले जारखंड में बहुमत्त की सरकार को इन RSS और BJP के लोग जो समविधान को बंधग बनाना चाहते हैं समविधान को ताक पर रखना चाहते हैं उन्होंने बहुमत्त की सरकार को सपत लेने में 48 घंटे लगा दिये तो ये मोदी सरकार जान रही है कि 2024 वो हार रही है इसके भई से वो अपने हार को छुपाने के लिए तमाम समविधानिक जनतन्त को लूटने का प्रयास कर रही है एक बात बताईए इस देश में एजेंसी के अलावा अदालते भी अदालतों में जायिए आपके बहले भी देखा होगा आपने आपने आरौत तमाम लोगों पर लगे लेकिन आदालतों ने उनको बरी कर दिया जो जाया अभी तो आरोप आपके मुख्यमंत्री पर लगे आपको क्या लगता जांच एजनसियां इस बात पर जांच ने कर रहे हैं फला आदिवासी फला मुस्लिम है फला हिंदू है फला यह अरे भष्टाचार किया अगर आरोप लगे तो उसकी जा मंत्री पर लगाया उस इडी का सकसे सेट एक परतिसत है सो लोगों को अगर वो आरोपी बनाता है तो एक लोगों पर वो आरोप सिद्ध करता है इसलिए यह जो इडी है वो नरेंद मोदी और अमित्सा के इशारे पर जो काम कर रहा है उन्हें भी साउधान हो जाना चाहिए वो इडी हो चाहिए वो सीबी आई हो यह जो कह रहे हैं उससे आप इत्तफाक रखते हैं जिसके उपार भर्ष्टाचार कारोप लेगे उसकी जांजना हो चार में डालना और निकालना पावर पर चलता है सर्थ हमंत करकरे को मारा गया सचाई आने नहीं दिया गया पाकिस्तान वाला यहां आटाइक किया था उस समय में यह विचारा अले वो तो आतिंकवादी घट्टा में मारे गए अभी आप यह बताईए आप जारखंड का मुझे बताईए कि आपको क्या लगता है कि मुख्यमंतरी को फसाया गया है हाँ जी हाँ आपको लगता नहीं कि पंद्रव पंद्रह अजार आएगा तो 2014 में दो करोड़ हम नौकरी देंगे आभी कैसा है लोग हला कर रहा है कि मोदी मुख मंदिर से नहीं चले गा मेरे को रोटी चाहिए मेरे को करेंगे कब करेंगे मंदिर से राम का माहूल तो हम लाए है राम कि शितक हम लोग लाये थे तीर धनौस लेकर स्री लग्का से पुछे माठी अ अधिवासा इसे लिए गंगाजल छीटा जाता है कि अधारा जावाल बहुत है सबस्क्राइब सब्सक्राइब करने कि अध्युद्ध नहीं है इसके पहले के राश्पतियों को बहुत ताकत थी तो यूज नहीं करने देता है यूज करने नहीं देगा जब तक आदिवाजी राश्ट्रपती पहला कौन मना अधिवराज आधिवाजी राश्ट्रपती तो हम इसी को देख रहा है तुरुपदी को तुरुपदी मुर्व को जान रहे हैं तब बीजेपी ने किया गी नहीं अधिर बोला नम है तो रवर इस्टाम बनाने से नहीं चलेगा तो अमबानी आड़ानी को पैसा देते जा रहे हैं जल जंगल जमी लुटते जा रहे हैं उसके पांच साल रहेगी ना हमको क्या मिला है उसको मेरा बाल बच्चा को मेरा जमीन को इसो नोकरी देगा बचा ले चाइनीज डिस नूडल्स ने गाओ गाओ देहाद हर तरफ अपनी पहचान बना ली है मैं इधर से गुजर रहा था तो मैंने देखा या अधिवासी बेहने सारी के सारी बड़ी चाव से नूडल्स खा रहे हैं क्या इसको क्या बोलते बता हूं हम लोग चौमीन बोलते हैं आप लोग घर में भी खाते हो नाई सब अब बताओ क्या खा रहे हूं चो मिन का रहे हैं तो आप कब कितनी बार आप इसको खाएं हाँ दूसरी बार खा रहे हैं अच्छा लगा आपको अपने खाने से अच्छा लगा थोड़ा तो अच्छा लग रहा है तो खार है आप एक बात मुझे यह इसलिए मैं कि आप लोग तो इतना शुद्ध और प्राकृतिक साग सब्जी खाने वाले लोग ये इतना नहीं मसालेदार और सारी चीज़े है कभी कभी मन करता है सर कभी कभी मन करता है और आप से बुद्मू से आप भूब ढूर्मू से आप लोग किस लिए आई है आपको मालूम है जी हाँ हमको आधि दर आदिवासी का दर्जा मिले इसलिए आए हैं है पर तो आदिवासी दर्जा तो है हाँ तो का बोलेंगे हम लोग को आदिवासी नहीं बोला जाता है हम लोग धर्म मनते हैं इसाई जिसे ने बोलता है कि लोग आदिवासी नहीं है लेकिन हम आदिवासी है धर्म मनते हैं इसाई आप लोग इसाई बन गया हो जी हा आपके गाउं में कितने लोग इसाई बन गए अगरा चोटा परिवार है चोटा गाउ है पचास परिवार तो सब के सब बन गया इसाई अगर बने थे बहुत पाले हम जनभी ने लिए थे उसमय तो अब सब आपके गाउं में सरना नहीं बचे बचे हैं कुछ तो क्या जो लोग इसाई में हो गए आदिवासी उनको ऐसा लगता है कि उनके साथ कुछ जो लोग इसाई हो गए आदिवासी उनको कुछ लगता है हाँ कहने लगेगा हम आदिवासी है बोलके डेखे आदिवासी ओकी जब रहली होते हैं मैं काई पार गया हम तो उनके जो पैनावे हैं उनके जो जुड़ी परमप्री चीजेा है उसकी दुपाले में लगी रहती है यह तो अहीं यह जैकेट चूहाता है आदिवासी इसी तरह का जैकेट में टियुक्त पहुंता है यह बताएए इसका असल इसको क्या इस जैकेट कपैड़का क्या मतल्द है फचान है इसका पास्चपा से बना हो खादि का है खादि कपड़ा है तो हम लोग कॉरती पा अब लोग लूटना चाहते हैं हम लोग का ब्यूजेपी कहती है अगर आधिवासियों के लिए सबसे ज्यादा किसी ने काम किया तो उनकी सरकार है मोधी सरकार है आरे वहां कहां काम किया हो तो दिखाई देता है जामीन में दिखाई दे रहा है काम क्या किया अभी हम लोग आदी बाशिये में जाती पाती का बेहत बाव कर रहा है तो कौन सा काम कर रहा है तो लड़ाई लड़ाने काम कर रहा है कौन सा डिलिस्टिंग का डिलिस्टिंग डिलिस्टिंग का मामला बड़ा हो रहा है उसी का तो डर के मारे सब डर रहा है इसलिए हम लोग आये थे एक तारहली में वैसे तो 2024 के चुनाओ में क्या रहेगा बिच किसकी सरकार डिली में आई अभी उतना तो हम नहीं किया वहलोगा को बताएगा है कि आपको कोई अतराज है हमको उसमें मालूम ही नहीं तो हम इतराज की नहीं अतराज क्या बोल सकते हैं कि आपका क्या विचार है किसिस पर हैमन सोरें के गिरफ्तारी पर है आदिवासी आम आदिवासी क्या सोचता है तो क्या सोचेगा किसी तरह का अभी अब तो खुला भी नहीं है कि क्या हुआ कई से हुआ इस इसको जाने का तब तो है एक सारे आधिवासियों का विरोध है विरोध तो है नहीं जानपा रहा है इसलिए अंदाजी ौप किसी बोलेगे तो अरे भरस्टाचार के उनके उपार आरोप अमने नामें अगला जहां तक अधीबासियों के बीच का बात है ओमिद है की कम संख्या होगा वेजेपी का बेजड़ेपी का संख्या का मोट — अधिवासी वोट्यों के लिए उनको राष्टपति बना दिया दुर्प्दियू मूरेमउ को वो तो समेधान के तرف से गया मैं वह क्या बोलते है है हम सांसाद के तरफ से गया है ओ लोग उर्च उनके अपने विश्ה है अपने तरफ से अपने मन्थाबे के तरफ से भेजा है ओ तो दिः नहीं लिया गया है है अब तो इसलिए स्रक्का जोद पाटी है कि अच्छा राष्टपती बनाने से द्रवब्दीव मुर्गों को आदिवासी समाज में कैसा संदेश किया है लोग इसको लेते हैं एक प्राइड कभी से कि हमारे समाज से वहां तक पहुचाने का काम बीजेपी ने किया है कि इसकी चर्चा नहीं करते हैं लेकिन त कि अधिवासी के नाम पर कि वह सिर्फ खड़ी है में तो जो सब्सक्राद का संसाथ में उनके सारे पर करती है जो नियम कारून पास कर रहा है सो अब बैजेपी है कि अपने इसानुसार पास कराता है कहें कि बहुमत में बहुत ज्यादे हैं वह तो मोदी जी का हैक्रिक तो मैं ऐसे ही टेलते घुमते राची की सड़कों पाज आदिवासी एकता रेली में आए आदिवासी समाज के लोगों से बाचीत और माहुल जाने के लिए निकला था तो द्यामनी बारला जी मिल गई जिन्हें जारकंड की आईरन लेडी के तौर पर जाना जाता है विस्था पक्ष लगातार ये दावा कर रहा है कि उसने आदिवासी समाज के लिए जो अभी तक किया पिछले सत्तर सालों में सालों में सरकारों ने नहीं किया ऐसे समय में आदिवासी समाज की एकता रेली में गई थी जिसमें जारखेंड के कोने कोने से जिस तरह से गाउंघर से खेत खलियान से लोग निकल के आये थे यह जनसायलाब कहीं न कहीं यह सवाल लेके आई थी और जो आप सवाल कर रहे हैं एकता की बात तो यह देश का दुर्भाग्या है मेराज का क्यों नहीं कहूंगी और आदिवासियों का दुर्भाग्या क्यों नहीं कहूंगी पूरे देश का दुर्भाग्या है कि इस देश में जहां भी आप जाईए आप परेवरन का बात करेंगे जंगल जमीन का बात करेंगे तो यह देश का इतिहास है विदेश का इतिहास है कि आदिवासियोंग ने खुंखार जंगली जानवरों से संघस करके जमीन को जंगल को अबाद किया है जार्खन की भी यही कहानी है और ये जो जार्खन की धर्ति को अगर अबाद करने की बात कही गई है तो आदिबासी एक जुट थे एक साथ थे तभी खुंखार जंगली जानवरों से संघस कर पा कानू चांद भैरो दिल का मांजी बीर बुदु भगत से लेके बिरसम उंड़ा तक की लड़ाई सब में संगठित होके ही लड़ाई लड़ा था और देश की अजादी में बढ़ चड़के यहां जारखन के आदिबासियोंग ने हिस्सा लिया था देश अजाद हो गया उसके हमारी सामूताई का अदिकार जो है वो चिना जा रहा है हमारा जो स्वेत्ता है वो चिना जा रहा है उस पर हमला हो रहा है तो जार्खन अलग राज की मांग की गई और जार्खन अलग राज के लिए फिर से संगठित होके अदिबासियोंग ने लड़ाई लड़ा और संग हजारों लोगों ने सहदत दिया उसके बाद जार्खन लग राज बना जार्खन राज बनने के बाद 24 साल होगे लेकिन आज की तारीक में हमारा जो संभाधानिक अधिकार है कि अधिकार मिला है जल जंगल जमीन पर आप संथाल पर गना के अधिकार मिला है वो तमाम अधिकार खतम किये जा रहे हैं विकास के नाम पर और यहास पर मैं बताना चाहते हूं हम लोग विस्थापन के खिलाप लगातार लड़ाई लड़ते आये हैं अजादी के बाज आज तक पांच करोड से ज़्यादा अदिवासी विस्थापित हुए हैं 20 लाग से ज़्यादा एग्रिकल कर्चल लाइंड और फोरेस्ट लाइंड को अल्रेडी डिस्ट्रोई हो कि आदिवासियों का धर्म के नाम से भी लड़ाने का काम कर रहा है यू सी लाया जूरा है तो यहां के लिक्राले यहां पर हम किसानों की बात करेंगे, यहां पर मजदूरों की बात करेंगे, मजदूर कहां से आपका सर्टीफिकट अपना जुगाड करके आपको संतुष्ट कर सकेगा, कि हम यहां के नागरीक हैं, भारत के नागरीक हैं, अब यह जो यहां पर जारखन में पांचुए नु यह ग्राम सभा के भीतर में सीएंटी एक में स्पिटी एक में फोरेस राइट एक में गाउं के भीतर का तमाम जो जंगल है जमीन है नती है जील है चरना है गाउं का समुदाइक संपती है लेकिन जिस तरह से गेंदर की सरकार ने आई यहां अड़ानी अम्बानी को पूरे ध सित्ती में हम जंगल बचाने हम खतियानी है आदिवासी खतियानी है तो ये बात को बोलने के लिए तो सारे लोग हम लोग खतियानी हैं हम लोग एक साथ रहेंगे और एक साथ परदेश चुनाओं के ठीक पहले आपका विरोध बीजे पी से है कि आप आधिवासियों की एक तक आप बीजे पी ने इसी इसी स्टेट को बनाने में बीजे की सरकार मी इस्टेट बनी वो कहते हैं कि जारखंड को अलग हमने बनाया सबसे जाइदा वक्त तक इस जारखंड में जो आदिवासी बहुल प्रदेश है इसमें सबसे जाइदा वक्त तक बीजेपी का राज रहा पहली बार मेजॉरिटी इस राज जिमें बीजेपी को मिली उनके सांसदों की संक्या है अब जब चुनाव आया है तो कहा जा रहा है कि एक माहौल बनाने के लिए हेमन सोरेन की गिरफतारी ब्रस्टाचार के आरोप में हुई है उसके लिए आप जो राजनेतिक विरोधी है वो आदिवासियों को बीजेपी के खिलाफ एक करने की कोशि पुरा जुन्दगी भर हम लोगों ने किया हम लोग ये महसूस कर रहे हैं हम लोग लैंड बैंक के नाम से स्वा मिद्वा योजना के नाम से और यह जो अभी यह क्या फोरेस्ट ब्रस्ट कंजर्वेशन एक्टो गएरा लाके वह सिर्फ और सिर्फ आदिवासियों के सब्सक्राइब और अगर आप बोल रहे हैं राजनिति की बात तो आदिबासियों से बड़ा राजनिति यह कौन हो सकता है सीधु कानुचांद भैरा अठारा सो के दसक में वो हमारे गाउं में हमारे राज की बात करते थे सौसासन की बात करते तभी न अंग्रेजों के खिला आप लड़ाई लड़ा जिस समय की कोई नहीं था उस समय 1830 जून 1856 में भोगनाडी में 25 संतालियों में सहदत दिया राजनितिक नहीं होते राजनितिक जानकार नहीं होते मतलब ज्यान नहीं होता तो क्या उनके खिलाप में देश गुलाम है यह समझ पाते तो आज हम जमीन की बाराजनिति करते हैं परियोवरन बचाने की राजनिति करते हैं हम लोग human rights का violation के खिलाप में राजनिति करते हैं हेमन सोरेन की गिरफतारी भारतिये जनता पाटी ने पूरी तरह से injustice किया है इसलिए किया है कि ठीक है हम लोग इतने सारे लोग स्लोगन देते हैं ब्रास्टार चार मुख देश बने आप हमको बताएं 2001 में राज बना यहां आप खूट कह रहे हैं कि 24 साल में सबसे ज़्यादा राज भारतिये जनता पाटी ने चलाया लेकिन आज की तारीक म इडी भारतिये जनता पाटी के एक कर्च करता के घर में क्यों नहीं जा रही है भारतिये जनता पाटी के नेतां के घर में इडी क्यों नहीं जा रही है भारतिये जनता पाटी का मंत्री भी रहा संत्री भी रहा सारे लोग संसद और विधायक रहे इडी उनके दर्वा जमन जैसे आप भारती जनता पार्टी के गोट में बैट जाएगा आपके दूद के धूले हो जाएगा जितने भी करप्ट लोग वहाँ पर जाते हैं तो आज की तारीक में आप जो सवाल कर रहे हैं हेमान सोरें को सिर्प और सिर्पी इस राज में आदिबासी युवा लीडर के रूप में वो उभर गया था और ये बड़ देजी के साथ जार्खन की राजनिती को प्रभावित आदिबास्योंग ने किया था भारती जनता पाटी पचा नहीं सकी तो हेमान सोरें को आदिबास्योंग की राजनिती को खतम करना था तो 8 एकर जमीन के कब्जा करने या तो गार कानुनी तरीक से लेने के अरोप में उनको जेल में भेज दिया मैं ये सवाल करना चाहती हूँ भारतिय जनता पाटी से नरेंदर मोधी से अमिसा से पूरे जहर्खन का जमीन हजार हो हजार एकड गार कानुनी तरीके से लोगों ने कबजा करके रखा है गार कानुनी तरीके से कमपणियों को दे रहा दे दिया है आदि बासियों का का जो सी एंटी एक्टो भाइलेशन करके दूसरों को के कबजे में है माननी ये प्रधान मंत्री आप उनके दर्वाजा में एडी क्यों नहीं भेज रहे हैं जारकन कत्व आधा जमीन कबजा करके अपने खतम कर दिया हम आगजर करते हैं माननी ये प्रधान मंत्री और ग्री मंत्री से ऑप यह था सीघर उनना चाहित चाहर में जारकन बनाना बनाना चाते एं तो उन तमान लोगों के घर में आप इडी बैठाइए उनको जेल में डालिए चोटा हो गया है हम लोगों ट्वार जेल के लिए जमीन देंगे लेकिन भ्रास्टाचारियों को आप खतम किजिए लेकिन अगर आप हिमन लगुआ लिए ठीक है उसके बाद आप देख लिजे ना आप वहाँ पर जितना भी रास्ट्रिय कार्यक्रम हुआ आपने रास्ट्रपति को कहीं जगा दिया आप कहते हैं आदिबाशियों का मैं मसीह हूँ ये कहते हैं और दूसरे तरफ से आदिबाशी आदिबाशी करके प क्या करार है हस्देव में आप तो सिर्फ अड़ानी और अंबानी को जानते हैं ना उनका थैली के वल्पूरे देश का सारा संपती तो अड़ानी और अंबानी को आप देना चाहते हैं आदिबाशियों को कुछल के ये नहीं चले गए यह बड़ी सामाजी कारे करता हैं मैं मैंने बताया आपको कि आईरन लेडी के तौर पर जाने जाती है और अपनी बाते कहती रहती है ऐसी शक्सितों को जब मैं देखता हूं तो मुझे लगता है कि इनके विचारों को आप तक पहुंचाना चाहिए बहराल कुछ और लोगों से बात करता हूं अब देखें जारकंड में कोई भी राजनितिक कारकरम हो सामाजी कारकरम हो वो अपनी पारम परीक बेज भूसा अपने लोक निति अपने सारी जो सांस्कृतिक उनकी पहचान है उसके साथ आते हैं यह पाइकान नित्य कर रहे है जारकंड के लोग और इसको एक रलक तरीके स किया जाता है, जिसमें धाल भी होती है, बर्ची भी होती है, तलवार भी होती है और नगारे के साथ किया जाता है जाता है, जो राजा महराजा जो जाते थे, उसको बराती को लेते हुए आ रहे हैं लोग हना और हम लोग जो है सो इसको रख्या करने के लिए अगर अर बिदा होके आ रहे हैं तुसका हम रुखर जाते थे हैं आप लोग करते हम लोग यहां भी बुला जाता है इह जाते हैं update है नाज यह देखत HEY और लोग भी कर ला है कि अप्रोड ने कम और हैं आगे। आते ही जा रहे हैं और जहां तक है कुर्शिस कर रहे हैं कि बढ़े लेकिन घटे मत जा रहे हैं हम तो आजी आप कुछ बोलना चाहते हैं ने भाइया बात इसा है हम लोग आज का विशेश रही था एक सडियन के तहत हम लोग के जो रचना रचा जा रहा है उसके खिलाब था और हम लोग सब भाई भान एक हैं कोई यही कहना है देखी यह निरीत है जा रखन को लोग निरितлем है और इसके जार्खन का लोग निरित्य आप यह जारखन का लोक निरित्य है पाइका इसे साइनिक भेस बुशा धारम कज़े किया रहता है और यह चुप जा रहा है लेकिन हमारा सोच रहता है कि यह बचे हमारा परमपरा संस्कृति से के साथ हम लोग ऐसा करते रहते हैं बस यहीं कि आई है मन सरेन को अरिष्ट किया इडी ने ठीक या कर बड़ देखिए तो कानून है गलत करेगा उसका परिणाम गलती होगा जांच सबके परती होना था यह जांच हुआ गला था इसलिए जेल वान तो जेल नहीं होता है और यह का बोलना चाहेंगा लोग यह बहुत लोग अश्रम का मुखमंत्री भी है तो बाकि बीजेपी में जाये तो वासिंग मरसिंग हो गया एकदम जो फेक्त है वही बोल रहे है वहीं जो बीजेपी में गया वह दूद का धूला हो गया ठीक है आप लोग ने बात कि इसका बहुत शुक्रें हम तो घुमते फिरते आये थे हम सब के तो मैंने सुचा आधिवासियों की बात की जा हम तो पहले भी बोले थे आपको भी या यह जो साजी से बीजेपी का चुबीस को देखते हुए यह कहाने, जो 2024 के जो चुनाव है ना उसमें हम लोग बता देंगे कि आप क्या है, हम लोग क्या है जो हारकंड में अदिवासी चेहरा जो जो था ना उसको देख पाने ही रहा है भचपा, और खास करके हमी सार नारेंदर मोदी, इसको हम लोग चुनाव के माधियम से जो सिस् राची से हाजिर होंगा वज़े ये कि पांच फरवरी को चमपई सुरेन को विश्वासमत हासिल करना है आज रात देर रात हैदराबाद से ग्यम्म कॉंग्रेस के विधायक लोट आएंगे वो सारे के सारे विधायक जो इस खेमे में है विश्वासमत तक बने रहेंगे कि नह कराल आज बस इतना ही उमेश सिंग के साथ राजी रिंजन निवस्टेटिफोर राची कर देगा इत्यास जब जब लेगा मेरा नाम पर तक्दीर लिखने वाले थी वो